हेलो दोस्तों, my name is Shubham Soni, welcome to my channel DJ classes. आज मैं आपको मीराबाई जी का जीवन परिचय बताऊंगा, तो आइए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। mirabai jivan Parichay। Jodhpur Naresh राजा रत्न सिंह की पुत्री और भगवान श्री कृष्ण के प्रेम में दीवानी मीराबाई का जन्म राजस्थान के चौकड़ी नामक ग्राम में सन चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में हुआ था। बचपन में ही माता का निधन हो जाने के कारण ये अपने पितामह राव दूदा जी के पास रहती थीं। इनकी प्रारंभिक शिक्षा भी वहीं हुई। राव दूदा जी बड़े ही धार्मिक एवं उदार प्रवृत्ति के थे, जिनका प्रभाव मीरा के जीवन पर पूर्ण रूपेण पड़ा था। आठ वर्ष की मीरा ने कब कृष्ण को पति के रूप में स्वीकार कर लिया, यह बात कोई नहीं जान सका। इनका विवाह चित्तौड़ के महाराजा राणा सांगा के ज्येष्ठ पुत्र भोजराज के साथ हुआ था। विवाह के कुछ वर्ष बाद ही मीरा विधवा हो गई और इनका सारा समय श्री कृष्ण के भक्ति में बीतने लगा। मीरा श्री कृष्ण को अपना प्रीतम मानकर उनके विरह में पद गाती और साधु संतों के साथ कीर्तन एवं नृत्य करती। इनके इस प्रकार के व्यवहार ने परिवार के लोगों को रुष्ट कर दिया और उन्होंने मीरा की हत्या करने का कई बार असफल प्रयास किया। अंत में राणा के दुर्व्यवहार से दुखी होकर मीरा वृंदावन चली गई। वृंदावन में ही मीराबाई की मृत्यु द्वारका में सन पंद्रह सौ छियालीस ईस्वी के आसपास हुआ था। साहित्यिक सेवाएं। साहित्यिक सेवाएं। मीरा के काव्य का मुख्य स्वर कृष्ण भक्ति है। इनके काव्य में इनके हृदय की सरलता एवं निश्चलता स्पष्ट रूप से प्रकट होती है। इनकी भक्ति साधना ही इनकी काव्य साधना है। दाम्पत्य प्रेम के रूप में व्यक्त इनके संपूर्ण काव्य में इनके हृदय के मधुर भाव गीत बनकर बाहर उमड़ पड़े हैं। विरह की स्थिति में इनके वेदनापूर्ण गीत अत्यंत हृदय स्पर्शी बन पड़े हैं। इनका प्रत्येक पद सच्चे प्रेम की भावना से परिपूर्ण है। भाव विभोर होकर गाए गए तथा प्रेम एवं भक्ति से ओतप्रोत इनके गीत आज भी तन्मय होकर गाए जाते हैं। रचनाएं। मीरा के नाम से सात आठ रचनाओं के उल्लेख मिलते हैं। नरसी जी का मायरा, राग गोविंद, गीत गोविंद का टीका, राग सोरठ के पद, मीराबाई की मलार, गरबा गीत, राग विहाग इत्यादि। इनकी प्रसिद्ध का आधार मीरा पदावली एक महत्वपूर्ण कृति है। Thanks for watching my video.